Hello everyone, this is Amanpreet Singh and you are watching TeknoIstix. Guys, last video में हम लोगों ने सेरामिक कैपेसिटर्स के बारे में डिस्कस किया था। हम लोगों ने देखा था कि उनके ऊपर लिखे हुए कोड्स की हेल्प से कैसे हम उनकी वैल्यूज़ को इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। उम्मीद है गाइस वो वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप लोगों ने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहाँ से देख सकते हैं या फिर आप इस आई बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। गाइस आज का जो हमारा वीडियो है ये IR sensors के ऊपर बेस्ड है। IR sensors जो कि आजकल बहुत ही पॉपुलर हो गए हैं, तकरीबन हर डिवाइस में आपको मिल जाते हैं। आप घरों में टीवी इस्तेमाल करते हैं तो उसका रिमोट होता है वो आईआर पे चलता है। रोबोटिक्स की कोई एप्लीकेशन आप देखें तो मोस्ट ऑफ हर एप्लीकेशन में आपको IR sensor का इस्तेमाल मिल जाएगा। बट वो वर्क कैसे करते हैं, उनका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, ये आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये IR sensor के बेसिकली दो पार्ट्स होते हैं, तो ट्रांसमीटर और दूसरा रिसीवर। ट्रांसमीटर के लिए हम यूज़ करते हैं एक IR LED, जिसका सिंबल कुछ ऐसा होता है। आप देख सकते हैं, देखने में ये बिल्कुल ही जो नॉर्मल एलईडी है उसी की तरह का सिंबल है, बट ये जो है आईआर रेज को एमिट करता है। नॉर्मल एलईडी लाइट एमिट करती है, ये आईआर रेज को एमिट करती है। और दूसरी चीज़ जो हमें चाहिए होती है एक receiver. IR LED as a transmitter हो गया और हमें चाहिए एक रिसीवर। रिसीवर के लिए हम यूज़ करते हैं photodiode. Photodiode का भी सिंबल तकरीबन एलईडी के तरह ही होता है, बस उसमें एक छोटा सा डिफरेंस होता है। जो ये एरोस का साइन है वो अंदर की तरफ होगा, एलईडी में बाहर की तरफ होता है कि ये एमिट कर रहा है, और photodiode में ये साइन अंदर की तरफ होता है कि ये रिसीव कर रहा है। ये छोटा सा डिफरेंट होता है दोनों के सिंबल्स में। अब हमारे पास एक ट्रांसमीटर आ गया, एक रिसीवर आ गया, जो कि बेसिक रिक्वायरमेंट है हमारे सेंसर की। अब हमें इस ट्रांसमीटर से आईआर रेज को ट्रांसमिट करना है, तो उसके लिए जैसे एलईडी के साथ हम एक प्रोटेक्शन रेजिस्टेंस लगाते हैं, इसके साथ भी हम एक प्रोटेक्शन रेजिस्टेंस लगाएंगे और रेजिस्टेंस वाला पोर्शन हम ग्राउंड कर देते हैं। दूसरी साइड से हम वीसीसी कनेक्ट कर देते हैं, पावर सप्लाई। ये पावर सप्लाई आपकी 5 वोल्ट भी हो सकती है और नॉर्मल आप 9 वोल्ट बैटरी भी यूज़ कर सकते हो, बिकॉज हमने जो प्रोटेक्शन रेजिस्टेंस लगाया है इसकी वैल्यू के अकॉर्डिंगली हम इसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। जनरली यहाँ पे हम 330 ओम या फिर 470 ओम का रेजिस्टेंस लगाते हैं। मैं यहाँ पे 330 ओम का रेजिस्टेंस लगा देता हूँ। पावर कनेक्ट होते ही जो आपकी IR LED है आईआर रेज को एमिट करने लग जाएगी। इसका कनेक्शन बिल्कुल सिंपल है। एलईडी के पॉजिटिव के साथ हमने वीसीसी कनेक्ट कर दिया और ग्राउंड के साथ हमने रजिस्टर लगा के ग्राउंड कर दिया।
अब ट्रांसमिशन हमारा शुरू हो गया। रिसीवर के लिए हमारे पास जो photodiode है, अब इसको हमें कनेक्ट करना है, प्लस इसकी आउटपुट भी हमें चेक करनी है कि ये रिसीव कर रहा है या फिर नहीं। नॉर्मली आपने अगर घरों में देखा होगा, आपके पास रिमोट्स होते हैं, जो टीवी का रिमोट है, रिमोट के अंदर आईआर ट्रांसमीटर लगा होता है, उसमें सेम ऐसा ही ट्रांसमीटर होता है। जब आप कोई भी बटन प्रेस करते हैं वो आईआर सिग्नल को एमिट करता है। और टीवी के अंदर एक photodiode लगा होता है जो उस आईआर सिग्नल को रिसीव करता है। रिसीव करके वो ऑपरेट करता है, जो भी उसका ऑपरेशन होता है, बिकॉज उसके अंदर जो कंट्रोलर्स लगे होते हैं वो सिग्नल सेंस करके बताते हैं कि ये किस टाइप का सिग्नल है, उस पर क्या फंक्शन करना है। तो सबसे पहले तो photodiode के बारे में जो बात हमें याद रखनी है कि photodiode हमेशा रिवर्स बायस में कनेक्ट करते हैं। एलईडी को हमने फॉरवर्ड बायस में किया था। फॉरवर्ड बायस का मतलब कि पॉजिटिव के साथ वीसीसी और ग्राउंड के साथ ग्राउंड, तो ये फॉरवर्ड बायस हो गया। रिवर्स बायस मीन्स इसका जो नेगेटिव पोर्शन है इसको हम वीसीसी के साथ कनेक्ट करेंगे। जो इसकी पावर सप्लाई है वो वीसीसी नेगेटिव पोर्शन के साथ कनेक्ट होगी और जो इसका पॉजिटिव पोर्शन है उसको हम ग्राउंड करते हैं। बट यहाँ पे हम डायरेक्ट ग्राउंड नहीं करेंगे इसको, इसको भी हम एक रजिस्टर लगाएंगे साथ में, और रजिस्टर के साथ हम एक आउटपुट के लिए एलईडी भी लगा देंगे। यहाँ पे हमारे पास कोई भी सिस्टम नहीं है जिसको हम ड्राइव करवाएंगे, इसकी जस्ट आउटपुट चेक करने के लिए हम एक एलईडी यहाँ पे लगा देते हैं। अगर इसके साथ हम डायरेक्ट एलईडी लगा दें तो 5 वोल्ट पे एलईडी काम नहीं कर सकती, तो इसीलिए इसके साथ भी हम एक रजिस्टर लगा के एलईडी लगा देते हैं। एलईडी अगेन फॉरवर्ड बायस में लगेगी, यानी कि यहाँ से अगर पॉजिटिव आ रहा है तो पॉजिटिव साइड एलईडी का इस तरफ होगा और यहाँ से हम ग्राउंड करेंगे एलईडी के ग्राउंड को। ये photodiode का नेगेटिव था, ये पॉजिटिव था, और ये एलईडी का पॉजिटिव और ये नेगेटिव। अब जब यहाँ से आईआर सिग्नल्स ट्रांसमिट होंगे तो ये photodiode है उन सिग्नल्स को रिसीव करेगा, और जब ये photodiode उस सिग्नल को रिसीव करेगा तो एलईडी ग्लो होगी। अब एलईडी तभी क्यों ग्लो होगी, ये तो कंटिन्यूसली कनेक्टेड है। photodiode की एक प्रॉपर्टी है, ये तभी कंडक्ट करता है जब इसको एक्सटर्नल सिग्नल मिलता है। एलईडी को सिग्नल मिला, उसने एमिट करना शुरू कर दिया, बट photodiode को अगर हमने सर्किट में कनेक्ट कर भी दिया तो जब तक इसको एक्सटर्नल सिग्नल, लाइट सिग्नल नहीं मिलेगा तब तक ये as a open circuit work करेगा। तो एक तरीके से ये स्विच है, तभी ऑन होगा ये जब यहाँ से इसको सिग्नल मिलेगा। अभी के लिए ये ओपन सर्किट है, आईआर एलईडी ऑन हुई, ये कंडक्शन स्टेट में आया, यहाँ से करंट फ्लो होना शुरू हुआ और एलईडी हमारी ग्लो करने लग गई।
इस तरीके से ये IR sensor work करते हैं। जो रोबोटिक्स में हम लाइन फॉलोअर्स में IR sensor यूज़ करते हैं उनमें भी एक पेयर लगा होता है, आईआर और Photodiode का पेयर लगा होता है, और उसके साथ में डिसीजन मेकिंग के लिए एक ऑपरेशनल एम्पलीफायर भी लगा होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में आगे हम वो भी डिस्कस करेंगे कि उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, ऑपरेशनल एम्पलीफायर पे आउटपुट इस यहाँ से कैसे जाती है। बेसिकली जहाँ पे हमने ये एलईडी लगाई है टेस्ट करने के लिए, यहीं से आउटपुट हम ऑपरेशनल एम्पलीफायर को दे देते हैं। इसको और अच्छे से हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो पहले इसी सर्किट को हम प्रैक्टिकली बना के देखते हैं कि एक्चुअल में ये ऐसे वर्क कर रहा है या फिर नहीं। तो गाइज इम्प्लीमेंट करने के लिए मेरे पास यहाँ पे सारे कंपोनेंट्स अवेलेबल हैं। मेरे पास यहाँ पे एक IR LED है, एक नॉर्मल एलईडी है, एक Photodiode है और ये दो मेरे पास 330 ओम के Resistors हैं, जिनकी हेल्प से आज इस सर्किट को हम इम्प्लीमेंट करेंगे। तो सबसे पहले तो हमें IR रेज एमिट करवानी है, तो उसके लिए ये IR LED हम यूज़ करेंगे। सबसे पहले तो आपको इसका पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल पता होना चाहिए कि कौन सा है। नॉर्मली अगर आप वीडियोस में देखें तो आपको बोल देंगे कि जो बड़ी वाली लेग है वो पॉजिटिव है, छोटी वाली जो लेग है वो नेगेटिव है। बट इन केस अगर आप कोई पुरानी एलईडी यूज़ कर रहे हैं, पुराना IR sensor यूज़ कर रहे हैं, उसकी लेग्स कट चुकी है, एक बार इक्वल हो चुकी हैं, तो ये चेंज भी हो सकता है। तो आइडेंटिफाई करने का जो तरीका है इसका, अगर आप इसके अंदर देखें तो आपको दो फ्लैग्स दिखेंगे, एक जो बड़ा वाला पोर्शन होगा, एक छोटा वाला पोर्शन होगा इसमें। तो इसके अंदर देखें तो इस साइड का जो पोर्शन है वो बड़ा है, एरिया ज़्यादा है, और ये वाला साथ में एरिया कम है, यानी कि इस लेग के साथ एक कम एरिया आ रहा है, इस लेग के साथ ये ज़्यादा एरिया कनेक्टेड है। तो जिस लेग के साथ ज़्यादा एरिया कनेक्टेड है वो आपकी हमेशा नेगेटिव रहेगी। तो इस साइड नई एलईडी है तो इसका लेग की लेंथ भी छोटी है, यहाँ से भी आइडेंटिफाई हो रहा है कि हम सही बोल रहे हैं। ये जो लार्ज एरिया है ये नेगेटिव वाला है और जो स्मॉल एरिया है वो पॉजिटिव वाला है। तो IR LED को तो हमें फॉरवर्ड बाइस में कनेक्ट करना है, तो हम इसको यहाँ पे लगा देते हैं इस तरीके से। जब मैंने कनेक्ट किया है इसको, इसका जो पॉजिटिव वाला टर्मिनल इस साइड है, नेगेटिव वाला इस साइड है। अब इसके साथ हमें लगाना है एक 330 ओम का रजिस्टर। तो ये 330 ओम का रजिस्टर है, इसके साथ मैं कनेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पे ये कनेक्ट हो गया। अब इसको हम पावर देंगे। पावर देने के लिए मैं यहाँ पे 9 वोल्ट की बैटरी का यूज़ करूँगा। इसके साथ मैंने वायर्स लगा के एक्सटेंड किया हुआ है। जो ऑरेंज वाली वायर है ये पॉजिटिव के लिए रखी है मैंने और ब्लू वाली ग्राउंड के लिए। तो इसको मैं IR LED के क्रॉस अभी कनेक्ट कर देता हूँ एक बार। यहाँ से मैंने कनेक्ट कर दिया और जो दूसरा टर्मिनल है वो मैंने रेजिस्टेंस के साथ लगा दिया।
तो आप देख सकते हैं कैमरा में आपको ये जो I R L E D है वो थोड़ी ग्लो करती हुई दिखाई दे रही है। नॉर्मली अगर आप आंखों से देखेंगे आपको वहाँ पे कुछ भी दिखाई नहीं देगा। अगर इसको मैं लाइट से दूर करूँ, थोड़ा सा शेडो इस पर डालूँ, तो आप देख सकते हैं पर्पल कलर की लाइट इसमें से एमिट हो रही है। ये जो लाइट है ये आपको सिर्फ कैमरा में ही शो होती है। नॉर्मली अगर आप देखेंगे, अपनी आंखों से देख रहे हैं तो आपको वो शो नहीं होगी। तो मीन्स ये जो हमारा सर्किट है वर्क कर रहा है, I R raise यहाँ पे हमारे एमिट हो रही हैं, आप देख सकते हैं। तो पर्पल कलर की इसमें से एक लाइट निकल रही है। इसको भी हम ऑफ़ कर देते हैं। मैंने ग्राउंड निकाल दिया तो ये ऑफ हो गया। वीसीसी भी निकाल देता हूँ। अब हमें इसका रिसीवर सर्किट भी बनाना है, तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे ये photodiode. Photodiode में भी नेगेटिव और पॉजिटिव लेग्स हैं, बट इसको तो आप अंदर से देख भी नहीं सकते कि इसके अंदर क्या है, बिकॉज ये पूरा ब्लैक कलर की इसके ऊपर कोटिंग है। तो इसको आइडेंटिफाई करने का जो तरीका है, अगर आप देखें इसका जो बेस है, यानी कि ये वाला पोर्शन है, जो नीचे वाला पोर्शन है इसका, इसको अगर आप रोटेट करके देखें तो एक साइड से ये फ्लैट होगा। इसको आप रोटेट अगर करें तो आप देख सकते हैं ये वाला जो पोर्शन है इसका, ये एक साइड आपको फ्लैट दिखाई दे रहा है। यहाँ से ये जो पोर्शन है इसका, ये फ्लैट है, यहाँ पे आपको शाइन से दिखाई दे रहा होगा अभी। तो फ्लैट वाला पोर्शन हमेशा इसका नेगेटिव होता है, बाकी सारा पोर्शन इसका राउंड होगा, सिर्फ आपको एक लेग के पास में थोड़ा सा एरिया फ्लैट मिलेगा। तो ये फ्लैट इसका नेगेटिव पोर्शन है। तो इसके नेगेटिव पोर्शन को हमें पॉजिटिव के साथ कनेक्ट करना है, तो इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। नेगेटिव वाला पोर्शन मैं ऊपर की तरफ लगा रहा हूँ, जहाँ से मैंने एलईडी का पॉजिटिव लगाया था। इस तरीके से कनेक्ट कर दिया। अब इसके साथ भी हमें एक रजिस्टर लगाना है ताकि हम अपनी जो इंडिकेशन एलईडी है इसको ऑन कर सकें। तो यहाँ पे मैंने डायरेक्ट अगर एलईडी लगा दी तो ये बर्न आउट हो जाएगी, बिकॉज 5 वोल्ट पावर इसको मिलेगी। तो पहले मैं यहाँ पे एक रजिस्टर लगाता हूँ। यहाँ पे मैंने रजिस्टर लगाया जो कि मेरा ये इसके आगे तक जा रहा है, यहाँ पे लगा दिया मैंने। इस रजिस्टर को मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर देता हूँ, इसकी लेग्स की स्पेसिंग थोड़ी सी कम कर देता हूँ ताकि ये उससे पीछे रहे।
तो ये मैंने रजिस्टर को थोड़ा सा बेंड कर दिया, वो यहाँ तक आ गया है। तो हमारे पास ये है। अब इस पॉइंट के ऊपर हम एलईडी कनेक्ट करते हैं अपनी। तो एलईडी को मैं कनेक्ट करता हूँ और इस रेजिस्टेंस का जो ग्राउंड करना है उसी के साथ मैं इसको जोड़ देता हूँ, बिकॉज मेरे को ग्राउंड करना ईजी हो जाएगा। इस रेजिस्टेंस को भी ग्राउंड देना है, मेरे को एलईडी को भी ग्राउंड देना है, तो मैंने इसी पॉइंट के साथ इसको जोड़ दिया। अगर आप यहाँ से देखें तो मैंने वायर है दोनों के एक ही स्लॉट में लगा दिया है साथ में, तो मेरा कनेक्शन पूरा हो गया है। अब यहाँ पे मेरे को पॉजिटिव फाइव वोल्ट देना है, यहाँ पे पॉजिटिव फाइव वोल्ट देना है और इस पॉइंट पे ग्राउंड देना है। बट फाइव वोल्ट मेरे पास देना है या फिर आप नाइन वोल्ट बोल सकते हैं बैटरी से जो कनेक्ट करना है। दो पॉइंट्स पे देने के लिए मेरे को दो बैटरी चाहिए होंगी। तो मैं क्या करता हूँ, एक जंपर वायर लेके इन दोनों पॉइंट्स को आपस में कनेक्ट कर देता हूँ। ये मैंने इस वायर के साथ इन दोनों को आपस में कनेक्ट कर दिया। तो मेरे पास अभी इस पॉइंट पे मैं अगर पावर दूंगा यहाँ तक भी पहुँच जाएगी। तो मेरी ये जो बैटरी का पॉजिटिव था इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ और जो बैटरी का ग्राउंड था वो मेरे को यहाँ पे इसके साथ कनेक्ट करना है। तो देख सकते हैं कनेक्ट करते ही एलईडी हल्की हल्की ग्लो कर रही है। उसका रीज़न क्योंकि ये जो स्टूडियो की लाइट्स हैं उस लाइट को ये photodiode रिसीव कर रहा है। तो हमें वो रिसीव करवाना नहीं है, हमें तो ये I R रेज जो है वो रिसीव करवानी है। तो इसका जो ट्रांसमिशन का एंगल है, अभी मैं हमने इसको सीधा लगा रखा है तो ये ऊपर की तरफ ट्रांसमिट कर रहा है और ये ऊपर से रिसीव कर रहा है। तो हमें इनको लाइन ऑफ साइट में लेके आना पड़ेगा, क्योंकि जब ये दोनों एक दूसरे के आमने सामने होंगे तभी ट्रांसमिशन हमारा होगा। जैसे आप टीवी की तरफ रिमोट करके चलाते हैं तभी चलता है, किसी और तरफ करके चलाएंगे तो नहीं चलेगा। तो वैसे ही इन दोनों का जो पोर्शन है वो आमने सामने फेस होना चाहिए तभी चलेगा। तो उसके लिए मैं इस डायोड को इस तरफ बेंड कर देता हूँ, इस एलईडी को इस तरफ बेंड कर देता हूँ ताकि आमने सामने आ सके। तो मैं इसको ऐसा करता हूँ, ये मैंने यहाँ पे इसको बेंड कर दिया, तो ये बेंड हो गया। अब एलईडी को भी मेरे को बेंड करना पड़ेगा, तो इसको मैं बेंड करता हूँ। देख सकते हैं बेंड करते ही जैसे ही ये आमने सामने है, ये जो एलईडी है वो पूरी इंटेंसिटी के साथ ग्लो करने लग गई। मीन्स अब ये जो photodiode है इस आईआर रेज को यहाँ से रिसीव कर रहा है। इसको प्रैक्टिकली और चेक करने के लिए बीच में हम यहाँ पे कोई ऑब्स्टेकल डाल सकते हैं। जैसे बीच में ऑब्स्टेकल आएगा, जैसे अभी मैं यहाँ पे जो मेरे पास स्क्रू ड्राइवर है इसको मैं बीच में लेके आ रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं एलईडी ब्लिंक कर रही है। बट ये ऑब्स्टेकल बहुत छोटा है क्योंकि इसका जो एंगल होता है वो थर्टी डिग्री का होता है। ये थर्टी डिग्री तक ट्रांसमिट करेगा, ये थर्टी डिग्री पे रिसीव करेगा। तो हमें एक थोड़ा सा बड़ा ऑब्जेक्ट चाहिए जो इनको रोक सके। तो उसके लिए तो मेरे पास यहाँ पे ये कार्डबोर्ड का टुकड़ा है छोटा सा, इसको मैं यूज़ करता हूँ। तो हम इसको इनके पाथ में इंटर कराते हैं।
आप देख सकते हैं जो पाथ में एंटर होते ही एलईडी बहुत डाउन हो गई है और ये जितनी एलईडी इस टाइम चल रही है, ये जो स्टूडियो की लाइट्स हैं उसकी वजह से चल रही है, जो कि photodiode उनको रिसीव कर रहा है। बिकॉज ये जो नॉर्मल डे लाइट होती है इस पर भी रिएक्ट करता है, इसमें भी I R रेज होती हैं तो उनको भी ये रिसीव करता है। बट अगर आपको प्योरली इसको रिसीव करवाना है तो इसको अगर आप हटाएंगे तो आप देखते हैं फुल इंटेंसिटी के साथ ये ऑन हो गया है। ऑब्स्टेकल आते ही ये ऑलमोस्ट ऑफ हो गया और ऑब्स्टेकल हटते ही ऑन हो गया है। तो इस तरीके से ये IR sensors work करते हैं, I R raise transmit होती हैं और रिसीव होती हैं। अब इससे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि इन I R रेज के साथ लाइन फॉलोअर रोबोट्स किस तरीके से वर्क करते हैं, उनमें क्या मैकेनिज्म ऐसा लगाया जाता है कि वो इन I R raise की हेल्प से एक पाथ को फॉलो कर लेते हैं। तो उसके साथ जो ऑपरेशनल एम्पलीफायर सर्किट ऐड होता है वो भी हम डिज़ाइन करेंगे, वो भी देखेंगे कि किस तरीके से वो डिज़ाइन होगा।
उम्मीद है गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, साथ में bell icon को भी प्रेस करें, इससे आपको मेरी हर आने वाली वीडियो का notification सबसे पहले मिल जाएगा। मैं हर हफ्ते ऐसी ही वीडियोस लेके आता रहूँगा। उन वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए इस चैनल से जुड़े रहें। मैं आपसे मिलूंगा अगले हफ्ते एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए कीप सपोर्टिंग, थैंक यू।